ओम शांति। आज 16 फरवरी 2023 है। दान, वरदान और महादान क्या है और ऐसे दानी, वरदानी और महादानी बनने के लिए हमें क्या करना है, आइए जानते हैं आज के Slogan के ज़रिए। अपनी दृष्टि, वृत्ति और स्मृति की शक्ति से शांति का अनुभव कराना ही महादानी बनना है। दान का आध्यात्मिक अर्थ होता है सहयोग देना और सहयोग करना। ये कोई स्थूल चीज़ों से दान देना या सहयोग देने की बात नहीं है, परंतु सूक्ष्म चीज़ों का दान देना, सूक्ष्म चीज़ों द्वारा अन्य आत्माओं को, प्रकृति को सहयोग देना है। जब हम अपने मन से शुभ भावना, शुभ कामना रखते हैं तो इसका अर्थ है मन द्वारा वर देना, अर्थात वरदान देना। और जब हम अपने मन से, वाणी से, कर्म से हर समय हम कोई न कोई रीति से दान देते हैं, सहयोगी बनते हैं निरंतर रूप से, तो उसको कहा जाता है महादानी बनना। तो ऐसे वरदानी और महादानी बनने के लिए तीन साधन हैं, और वो साधन कौन-कौन से हैं? दृष्टि, वृत्ति और स्मृति। जब हम अपने दृष्टि को पवित्र बना लेते हैं, अर्थात भाई-भाई की दृष्टि, आत्मिक दृष्टि पक्का कर लेते हैं, तो जिन आत्माओं पर हमारी दृष्टि पड़ती है और उन आत्माओं के साथ-साथ प्रकृति को भी हम पवित्र बना सकते हैं, अर्थात उनके अंदर पवित्रता की शक्ति आता आ जाती है। और पवित्रता सुख शांति की जननी है। इसलिए जो भी आत्माओं को, प्रकृति को हमारी दृष्टि पड़ जाती है, दृष्टि प्राप्त हो जाती है, उनको शांति की भी अनुभूति होती है। हमारी वृत्ति द्वारा हम वायुमंडल बनाते हैं। जब हम अपनी वृत्ति को शांत, स्थिर और अचल बनाते हैं तो उस वृत्ति से शांति के प्रकंपन चारों ओर फैल जाते हैं। शांति के प्रकंपन अर्थात शांति की शक्ति, और शांति की शक्ति अर्थात शुभ भावना, शुभ कामना, और शुभ भावना, शुभ कामना से वायुमंडल में शुद्धता, शुभ फैल जाते हैं। तो ये है अपनी वृत्ति द्वारा महादानी बनना।
और तीसरा है स्मृति। स्मृति द्वारा महादानी हम तब बन सकते हैं जब हमारी स्मृति में सत्यता हो, अर्थात जब हम अपने सत्य स्वरूप की स्मृति में रहते हैं, सत्य पिता की स्मृति में रहते हैं, सत्य धाम की स्मृति में रहते हैं, तो हमारी स्मृति जो है वो सत्यता की शक्ति आ जाती है और उस स्मृति से हम अन्य आत्माओं को सत्यता की शक्ति का दान दे पाते हैं। इसी को ही कहा जाता है स्मृति द्वारा महादानी बनना। और जब हम अपने तीनों ही साधनों से, दृष्टि, वृत्ति और स्मृति से निरंतर ऐसे शुद्धता का, पवित्रता का, सत्यता का, शांति का दान देते हैं, तो अन्य आत्माओं को शांति की, पवित्रता की, सत्यता की अनुभूति होती है। तो इसी को ही कहा जाता है महादानी बनना। तो आइए हम आज अपने आप को महादानी बनाएं, दृष्टि, वृत्ति और स्मृति को शक्तिशाली बना करके। ओम शांति।